हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम MS Word 2010 के फर्स्ट पार्ट के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, पिछले चैप्टर में हमने वर्ड पैड के बारे में पढ़ा था, अब हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बारे में पढ़ेंगे। तो किस तरह से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वर्ड पैड से डिफरेंट है, हम इस बारे में समझते हैं इस चैप्टर में। वर्ड पैड एक बहुत ही आसान सा एडिटिंग सॉफ्टवेयर है जो हमारे टेक्स्ट को अट्रैक्टिव करने के लिए यूज़ किया जाता है, और वर्ड एक बहुत पावरफुल और कॉम्प्लेक्स वर्ड प्रोसेसर है जिसमें और भी बहुत सारे कमांड्स और कैपेबिलिटीज़ होती हैं। तो उनको समझने के लिए हम इस चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, जब हमें लेटर्स टाइप करने होते हैं, स्टोरी टाइप्स करनी होती हैं और पोएम्स टाइप करने होते हैं कंप्यूटर पर, तो हमें एक वर्ड प्रोसेसर की ज़रूरत पड़ती है। वर्ड प्रोसेसर क्या है? वर्ड प्रोसेसर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसको हम कंप्यूटर में किसी भी टेक्स्ट को टाइप करने के लिए यूज़ करते हैं। इसमें हम अपने किसी भी स्टाइल के टाइपिंग को यूज़ कर सकते हैं सॉफ्टवेयर को यूज़ करके, या हम पिक्चर्स या बॉर्डर्स ऐड कर सकते हैं, स्पेलिंग एरर को भी चेक कर सकते हैं अगर हमसे कोई स्पेलिंग गलत टाइप हो गई है, और उनके प्रिंट आउट्स भी ले सकते हैं। तो अब हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ट्वेंटी टेन, 2010 को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। किस तरह से हम उसको स्टार्ट करते हैं अपने कंप्यूटर पर। सबसे पहले उसके लिए हमें स्टार्ट बटन को क्लिक करना होता है, उसके बाद उसमें ऑल प्रोग्राम्स और फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 का ऑप्शन हमें उसमें से फिर उसके बाद सेलेक्ट करना होता है। फिर हमारे सामने एक MS Word की विंडो खुल जाती है, जिसके बारे में अब हम उसके कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ेंगे कि MS Word विंडो में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले उसमें एक होता है टाइटल बार। तो टाइटल बार क्या होता है, MS Word विंडो के सबसे टॉप में होता है। इसमें हमारे डॉक्यूमेंट का नाम और प्रोग्राम का नाम लिखा होता है, और इसमें क्विक एक्सेस टूल बार होता है लेफ्ट साइड में, और तीन बटन होते हैं राइट साइड में। तो जैसे कि ये यहाँ पर दिखाया है, ये क्विक एक्सेस टूल बार और ये तीन बटन है राइट साइड में। अब हम क्विक एक्सेस टूल बार क्या होता है, क्विक एक्सेस टूल बार में कुछ बटन्स होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि सेव करने के लिए, अंडू करने के लिए। और तीन बटन्स जो राइट साइड में होते हैं टाइटल बार के, एक होता है मिनिमाइज बटन, मैक्सिमाइज बटन और रिस्टोर बटन, या फिर एक होता है क्लोज बटन। तो हमें जब अपने विंडो का साइज़ स्मॉल करना होता है तो हम मिनिमाइज बटन को क्लिक करते हैं, और जब उसको ओरिजिनल साइज़ में या मैक्सिमाइज बड़े साइज़ में करना होता है तो मैक्सिमाइज बटन को यूज़ करते हैं। इसके बाद थर्ड बटन होता है क्लोज बटन, जो कि क्रॉस का निशान होता है। इससे हमारी MS Word की एप्लीकेशन बंद हो जाती है।
इसके बाद नेक्स्ट पार्ट होता है विंडो का रिबन। रिबन क्या होता है? रिबन टाइटल बार के बिल्कुल नीचे होता है। इसमें टैब्स होते हैं और हर एक टैब में कुछ ग्रुप्स होते हैं, जैसे कि home and insert are tabs. तो होम और इंसर्ट टैब्स में फॉन्ट, पैराग्राफ और जो ग्रुप्स होते हैं वो होम टैब के ग्रुप्स होते हैं और हर एक ग्रुप में कमांड्स का एक सेट होता है। तो इस तरह से हम रिबन में अलग-अलग चीज़ों को कर सकते हैं। अब हमें अपने रिबन को मिनिमाइज़ करने के लिए, रिबन का साइज़ रिड्यूस करने के लिए हमें in the way that only tabs are displayed, कि सिर्फ रिबन को मिनिमाइज़ कर देते हैं, सिर्फ टैब्स दिखाई देते हैं। और डायलॉग्स, डायलॉग बॉक्स लॉन्चर क्या होता है? ये एक छोटा सा बटन होता है जो कि बॉटम राइट कॉर्नर में होता है कुछ ग्रुप्स में। तो ये हमारे डायलॉग बॉक्स को खोल देता है। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं हमारे ग्रुप से रिलेटेड। इसके बाद नेक्स्ट होता है फाइल टैब। फाइल टैब हमारे रिबन के लेफ्ट कॉर्नर पर होता है और इसमें हमें फाइल मेनू दिखाया जाता है, जैसे कि न्यू, सेव, अगर हमें कोई न्यू फाइल खोलनी होती है या फाइल को सेव करना होता है तो हम इसमें देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट विंडो एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पर हमें टाइप करना होता है। जिस एरिया में हम टाइप करते हैं उसे डॉक्यूमेंट विंडो बोलते हैं। यहाँ पर हम एक कर्सर को ब्लिंक करता हुआ देख सकते हैं अपनी डॉक्यूमेंट विंडो में, जिसमें हम टाइप करते हैं तो कर्सर मूव होता रहता है। जैसे जब जब हम टाइप करते हैं तो कर्सर आगे अपने आप चलता रहता है। डॉक्यूमेंट विंडो उस एरिया को बोलते हैं। नेक्स्ट होता है स्क्रॉल बार। तो हमारे स्क्रीन पर इसमें दो स्क्रॉल बार होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार और एक वर्टिकल स्क्रॉल बार। तो हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार हमारे पेज को लेफ्ट और राइट मूव करने के लिए यूज़ किया जाता है और वर्टिकल स्क्रॉल बार हमारे पेज को अप एंड डाउन स्क्रॉल करने के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट होता है स्टेटस बार। स्टेटस बार में क्या आता है? स्टेटस स्टेटस बार में हमारी इंफॉर्मेशन डिलीट दिखाई जाती है, जो कि करंट पेज नंबर है और नंबर ऑफ पेजेस हैं कि हमारे डॉक्यूमेंट में कितने पेजेस हैं, तो वो हमें स्टेटस बार में शो होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट होता है रूलर्स। तो हमारे स्क्रीन पर इसमें टू रूलर्स होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल रूलर और एक वर्टिकल रूलर। तो हॉरिजॉन्टल रूलर क्या होता है? ये लेफ्ट और राइट मार्जिन का सेट होता है और वर्टिकल रूलर हमारे टॉप से बॉटम के मार्जिन का सेट होता है, मार्जिन्स का। तो इस तरह से रूलर्स वर्क करते हैं। तो हम अपने रूलर्स को अपने डॉक्यूमेंट में हमें नहीं दिखाई देता, तो हमें व्यू रूलर बटन को क्लिक करना होता है वर्टिकल स्क्रॉल बार से। तो अब हम अपने पेज को अप डाउन कर सकते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमने इस चैप्टर में सीखा कि किस तरह से हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 में विंडो को यूज़ करते हैं, स्टार्ट करते हैं और फिर उसके बाद उसमें अपना डॉक्यूमेंट टाइप करते हैं। तो अब हम इस चैप्टर में जो हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े हम एक बार उनको रिवाइज़ करते हैं। सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 क्या है? ये एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। सेकेंडली ये क्या करता है? इसमें हम किसी भी टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को क्रिएट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, मतलब उसमें चेंज कर सकते हैं, उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं और इसको हम वर्ड प्रोसेसिंग बोलते हैं। नेक्स्ट, रिबन, वर्ड विंडो में जो रिबन्स होता है उसमें बहुत सारे कमांड बटन्स होते हैं जो कि हमें डॉक्यूमेंटेशन के लिए ज़रूरी होते हैं। अलग अलग एक्टिविटीज़ को करने के लिए वो हमारी हेल्प करते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमने देखा कि किस तरह से हम MS Word 2010 के अलग अलग फीचर्स को यूज़ करते हैं। Thank you.